आज कारगिल विजय दिवस की रजत जैनती किया उसर पर मुख्यमंतरी भजनलाल शर्मा विधान सभाध्यक्ष वासुदेव देवनानी ने अमर जवान जोती पर पुष्प चक्र अर्पित कर वीर शहीदों को श्रधान श्री अर्पित की इस अवसर पर मुख्यमंतरी भजनलाल शर्मा ने विरांग नाओ को शोल और श्रीफल दे का समानित किया और उनके साहा से उन समर्पन को प्रणाम किया मुख्यमंतरी भजनलाज शर्मा ने कहा कारगिल युद में हमारे जो वीर जवान हैं उन्होंने अपने प्राणों की आहोती दिकत देश के सीमाओं की रक्षा की थी उनका बलिदान हमेशा हमारी दिलों में जीवित रहेगा और हमें प्रेरित करता रहेगा विधान सभाद्यक्स वासुदेव देवनानी ने भी वीर शहीदों को नमन करते हुए कहा कारगिल विजय दिवस हमें उन वीर युद्धाओं की याद दिलाता है जिन्होंने दुश्मन के नापाक एरादों को नाकाम करते हुए अपने मातर भूमी की रक्षा की हमें गर्व है कि हमारे देश के पास ऐसे वीर सैनिक है कारगिल विजय दिवस रजद जिन्ती के अफसर पर मैं उन सभी कारगिल के सहीदों को नमन करता हूँ प्रणाम करता हूँ कि जिन्हों ने अपनी मातर भूमी के लिए अपने आपको समर्पित कर दिया और आप ने देखा होगा कि जिस तरह से उन दुरुगम पाड़ियों पर और माइनस टेमप्रेचर में हमारे उन जावा जोने कारगिल विजय को किया मैं ऐसे उन सभी सूर वीरों को उन सहीदों को नमन करता हूँ और जिसमें राजिस्थान के काफी बड़ी संक्या में ऐसे हमारे सूर वीर थे मैं उन सभी के प्रिती सुरद्दा सुमन भी अर्वित करता हूँ और उनको नमन करते हुए आज जैसे उनकी बीरांगनाओं को जो यहां आई हैं उन सभी को भी मैं प्रणाम करता हूँ कि मात्र भूमी के लिए उन्होंने अपने आपको समर्पित कर दिया और आज ये रजर जिन्ती के अफसर पर उनको सम्मानित किया है मैं ऐसी सभी माताओं को भी प्रणाम करता हूँ और पुने उन सभी ऐसे सहीदों को मैं नमन करता हूँ